नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि विभिन्न ग्रहों के गोचर से मिलने वाले फल, जब विभिन्न ग्रह अपनी राशियाँ चेंज करते हैं तो किन किन राशि वालों को, यानी किन की जन्म राशि वालों को अपने ऊपर क्या फल मिलते हैं उस ग्रह के, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। तो लास्ट टाइम मैंने आपको सूर्य का बताया था कि सूर्य के फल कैसे मिलते हैं जब वो राशि चेंज करता है किसी पर्टिकुलर राशि वाले जातक को, तो वो सूर्य का बताया था। तो सूर्य वाला आज चंद्रमा स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको छोटा सा एक ये बता देना चाहता हूं कि सूर्य राशि कब कब चेंज करता है। सूर्य मेष राशि में तेरह या चौदह अप्रैल को आता है, वृष राशि में चौदह या पंद्रह मई को आता है, मिथुन राशि में पंद्रह जून को आता है, एक राशि में एक महीना रहता है सूर्य। कर्क राशि में सोलह या सत्रह जुलाई को आता है, सिंह राशि में सोलह या सत्रह अगस्त को आता है, कन्या राशि में सत्रह सितंबर को आता है, तुला राशि में सत्रह अक्टूबर को आता है, वृश्चिक में पंद्रह सोलह नवंबर को आता है, धनु में सोलह दिसंबर को आता है, मकर में तेरह या तो चौदह जनवरी को आता है, हम लोग उसको मकर संक्रांति भी बोलते हैं, कुंभ में बारह फरवरी को आता है और मीन में चौदह मार्च को आता है। तो ये सूर्य के राशि करने चेंज करने के मंथ हैं। जब सूर्य राशि चेंज करता है तो हम ये देखते हैं कि किस किस जन्म जन्म राशि वाले पर, यानी किसी की राशि वृषभ होगी तो किसी की राशि मिथुन होगी, किसी की राशि हो सकता है कि तुला हो, तो उन लोगों पे क्या प्रभाव पड़ता है सूर्य के राशि चेंज करने का गोचर में। जिस तरह सूर्य का होता है ऐसे ही चंद्र का भी बड़ा पड़ता है। ऑल्दो चंद्र का प्रभाव बहुत कम समय के लिए होता है, केवल दो दिन के लिए चंद्रमा का प्रभाव, चंद्रमा दो दिन के लिए एक राशि चेंज करता है, तो क्या प्रभाव डालता है चंद्रमा, वो आपको इसके ऊपर बताते हैं। तो चंद्रमा जो है, देखिए चंद्रमा गोचर का चंद्रमा, अगर आपके जन्मकालीन चंद्रमा से, अगर आपका जन्मकालीन चंद्रमा वृषभ राशि में है तो उसी भाव में अगर गोचर का चंद्रमा आ जाए, जहां पे आपका जन्मकालीन चंद्रमा है कुंडली में, उसी भाव में उसी राशि पे जब गोचर का चंद्रमा आ जाए तो क्या होगा? तो भाग्य का उदय होता है, धन की वृद्धि होती है, स्वास्थ्य अच्छा होता है। तो पहला भाव संबंधित जो चीजें हैं वो सारी चीजें होती हैं। दूसरे भाव में जाए, जन्मकालीन चंद्रमा जहां आपका है उससे दूसरे भाव में अगर गोचर का चंद्रमा जाए तो धन की हानि होती है, कुटुंब से कुटुंब में झगड़ा होता है, खाने में मन नहीं लगता, जो भी दूसरे भाव के रिजल्ट हैं वो आपको अच्छे नहीं मिलते। और अगर वो तीसरे भाव में जाए, जन्मकालीन चंद्रमा से, जहाँ जन्मकालीन चंद्रमा बैठा है उससे तीसरे भाव में गोचर का चंद्रमा जाए तो आपकी जय होगी, पराक्रम बढ़ेगा, छोटे भाई बहनों से रिश्ता सुधरेगा। जो भी तीसरे भाव के फल हैं, खेलकूद में अच्छा होगा। और अगर आप किसी खेलकूद में किसी टीम में शामिल हो रहे हैं और टीम सिलेक्शन हो रहा है तो आपका पक्का सिलेक्शन भी होगा। अगर जन्मकालीन चंद्रमा, आपका जो गोचर का चंद्रमा है वो जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे भाव में गोचर कर रहा है और उस दिन अगर किसी टीम का सिलेक्शन हो रहा है तो आपका सिलेक्शन अवश्य होगा। चौथे भाव में गोचर करता है जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर का चंद्रमा, तो भय होता है, मानसिक अशांति होती है, पारिवारिक कष्ट होता है। पांचवें भाव में गोचर करता है तो शोक होता है, विवेकहीनता होती है, संतान से परेशानी होती है। हो सकता है संतान को समस्या हो, संतान से आपको परेशानी हो या संतान आप संतान आपकी रोगी हो जाए, वो भी चीज हो सकता है। और इसी प्रकार गोचर का चंद्रमा जब जन्मकालीन चंद्रमा से, जहां आपकी जन्मकालीन चंद्रमा बैठा है कुंडली में, डीवन चार्ट में, वहां से छठे भाव में गोचर करता है तो क्या होता है? आरोग्यता आती है, अच्छा गोचर कहलाता है, आरोग्यता मिलेगी। शत्रु हंता होता है, शत्रुओं से आपको मुक्ति मिलेगी, ऋण से आपको मुक्ति मिलेगी, कंपटीशन में आपको सक्सेस मिलेगी। कंपटीशन आप देने जा रहे हैं और गोचर का चंद्रमा आपके जन्मकालीन चंद्रमा से छठे भाव में गोचर कर रहा है तो आप कह सकते हैं निश्चित रूप से कि आपको कंपटीशन में सक्सेस मिलेगी। तो देखिए कितने दो दिन का खाली गोचर है जिसके बेस पे आप कितनी कितनी भविष्यवाणी कर सकते हैं। आप देख के अपनी जन्म राशि, आपको अपनी जन्म राशि मालूम होनी चाहिए और चंद्रमा का मालूम होना चाहिए कि चंद्रमा कब किस राशि में प्रवेश कर रहा है। हर दो दिन में राशि चेंज करता है, सवा दो दिन में। तो जैसे सवा दो दिन में राशि चेंज करे, आप अपनी जन्मकालीन राशि से उसकी स्थिति देखिए कि गोचर चंद्रमा कहाँ है और आप देख लीजिए कैसा फल मिलेगा आपको। अगर जन्मकालीन राशि जहां आपकी है उससे सातवें भाव में चंद्रमा गोचर करे, गोचर का चंद्रमा आए तो सुख मिलता है, वैवाहिक जीवन में वृद्धि होती है, पार्टनरशिप में सक्सेस मिलती है। अगर आठवें भाव में गोचर करे तो अनिष्ट फल होगा, क्योंकि आठवां गोचर अच्छा नहीं होता, कलह होगी, पीड़ा होगी, लंबा रोग पैदा हो सकता है, कर्जे बढ़ सकते हैं, शत्रुता बढ़ सकती है, ये सारी प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं। जो भी आठवें भाव से संबंधित चीजें हैं वो आपको मिलेंगी यहाँ पे, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है इसके अंदर। अब अगर चंद्रमा गोचर का चंद्रमा जन्मकालीन चंद्रमा से नवे भाव में गोचर करे तो क्या होगा? जन्मकालीन चंद्रमा से नवे भाव में गोचर भी अच्छा नहीं होता, तो उस केस में रोग होगा, भाग्य हानि होगी, पिता को समस्या हो सकती है, पिता से संबंध बिगड़ सकते हैं, जो भी नवे भाव से संबंधित रिजल्ट हैं आपके। पूजा में ध्यान नहीं लगेगा, तीर्थ यात्रा में मन नहीं लगेगा, इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, गुरु से संबंध खराब हो सकते हैं आपके, तो ये सब प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर दसवां गोचर हो, यानी जन्मकालीन चंद्रमा जिस राशि में बैठा है उससे दसवें भाव में चंद्रमा गोचर कर रहा हो, गोचर का चंद्रमा, तो आपको कार्य में सफलता मिलेगी, प्रमोशन मिलेगा, नौकरी लगेगी। अगर आप नौकरी के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है और आप देखते हैं, या नौकरी में आपका प्रमोशन ड्यू है और आप देखते हैं कि आपके जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर का चंद्रमा दसवें भाव में गोचर कर रहा है, तो उस दिन आपको प्रमोशन या उस दिन आपको नौकरी अवश्य मिलेगी। ग्यारहवां गोचर चंद्रमा का, यानी जन्मकालीन चंद्रमा जिस राशि में है उससे चंद्रमा का ग्यारहवां गोचर बहुत अच्छा होता है। आपको लाभ मिलेगा, बड़े भाई बहनों का सुख मिलेगा, बहु दामाद से सुख मिलेगा, आपकी इच्छाएं पूरी होंगी, आपके इंटरनेशनल रिलेशंस बनेंगे। अगर आप किसी कंपनी में हैं और कोई जॉइंट वेंचर करना चाहते हैं किसी इंटरनेशनल कंपनी से, तो आपको बिल्कुल सफलता मिलेगी। ये सारी चीजें होंगी जो ग्यारहवें भाव से संबंधित चीजें हैं, उसके सारे परिणाम आपको पॉजिटिव मिलेंगे। और वही जन्म का चंद्रमा अगर आपका जिस राशि में बैठा है उस राशि से बारहवें भाव में चंद्रमा गोचर करे तब क्या होगा? वो अच्छा नहीं होता। तो वो दो दिन, दिन दो दिन तक वो आपके जन्म राशि से बारहवें भाव में चंद्रमा रहेगा गोचर का। उन दिनों व्यय बहुत बढ़ेंगे आपके, मानसिक प्रॉब्लम हो सकती है, आपको रोग हो सकता है, आपके हॉस्पिटल के एक्सपेंडिचर बढ़ सकते हैं, इस तरह की सारी समस्याएं आपको हो सकती हैं। तो ये चीज आपको ध्यान देनी है कि कैसे गोचर में चंद्रमा प्रभावित करेगा। और चंद्रमा का गोचर भविष्यवाणी के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि चंद्रमा एक राशि में सवा दो दिन रहता है, तो उससे आप मालूम कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा टाइम बेहतर है और कौन सा टाइम बेहतर नहीं है। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखिएगा। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और हम लोग astrology एजुकेशन की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग इंटरेस्टेड हो वो ज्वाइन कर सकते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण।